Hello and welcome my dear soul family. आशा करती हूँ आप सभी अपने घरों में खुश होंगे और अपनों के साथ सुरक्षित होंगे। आज की रीडिंग हम करेंगे आपके पर्सन की मन की बात जानने की कोशिश करेंगे, आपके मन में क्या चल रहा है वो भी सब हम जानने की कोशिश करेंगे और दोनों की ही करंट फीलिंग्स को देखेंगे और आपस में कंपेयर करेंगे। शुरू करेंगे आज की रीडिंग लेके एंजल्स का नाम। अगर आप इस चैनल पर नए आए हैं तो मेक श्योर आप सब्सक्राइब दबाकर, BELL ICON दबाकर और वहाँ पे आपको क्लिक करना है ऑल पर, ताकि आपसे एक भी वीडियो मिस ना हो। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ उसे लाइक और अपना एक्सपीरियंस शेयर करके कमेंट सेक्शन में ज़रूर जाइएगा। हर वीडियो के नीचे आपको मिलेगी एक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में न्यू वीडियो का लिंक, उस पर क्लिक करके वीडियो ज़रूर देख लीजिएगा। आइए शुरू करते हैं आज की रीडिंग लेके एंजल्स का नाम। सबसे पहले कार्ड शफल करके देखेंगे कि आपके पर्सन इस समय क्या सोच रहे हैं। यहाँ पे आ गया है नाइट ऑफ पेंटिकल्स, पहला card he, queen of swords, the fool का कार्ड, एट ऑफ पेंटिकल्स, यहाँ पे आ गया है सेवन ऑफ कप्स। एक कार्ड और दीजिए एंजल्स। ठीक है, हमारे पास एक कार्ड और आ गया है जो आया है क्वीन ऑफ पेंटिकल्स। अभी दिखाते हैं आपको। ये आ गया आपके पास क्वीन ऑफ पेंटिकल्स। देख लीजिए इन कार्ड्स को ध्यान से, इससे बहुत सारी चीज़ों का क्लैरिफिकेशन होता है। देखिए इनके मन में क्या चल रहा है अभी। ये पर्सन कई टाइम से, काफ़ी टाइम से ये ना बहुत ज़्यादा फूल वाली एनर्जी में थे। इसका मतलब है ये लाइफ को टू द फुलेस्ट एंजॉय करना चाहते थे। इसका मतलब है ये अपनी ज़िंदगी को अपने ढंग से, अपनी तरीके से जीने के लिए सही और गलत का ज़्यादा फैसला ना करते हुए, ज़्यादा इस बारे में सोचते ना हुए, ये अपने जो पर्सन है ना, ये आपके ये लाइफ को एंजॉय करने में लगे थे और ये किसी की भी बात सुनना या फिर अपनी लाइफ में रुकावटें ये बिल्कुल भी नहीं चाह रहे थे। इस वजह से लाइफ को अपनी तरीके से जीते हैं ये पर्सन। जिससे मन करता है वह बात करते हैं, जहाँ जाना होता है वहाँ जाते हैं, जो खुद के मन में आए, मतलब अपनी लाइफ अपने ढंग से जीने की कोशिश कर रहे हैं ये पर्सन। मैं देख रही हूँ जब ये आपके साथ रिलेशनशिप में थे उस टाइम आप ना एकदम एक सोल पार्टनर की तरह उनको हर चीज़ में गाइड करते थे, बुरे से बचाते थे, इन्फॉर्म कर रहे थे, उनका नुकसान होने से बचा लेते थे और कहीं ना कहीं उनको रोक भी लेते थे। लेकिन उस समय आपके पर्सन कुछ ऐसी एनर्जी में थे कि चाह कर भी उनका रोकना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो गया था, क्योंकि आपके पर्सन को ऐसा लगता था कि जो कुछ भी वो कर रहे हैं वो बिल्कुल सही कर रहे हैं और दूसरे जो भी उनको रोकने की कोशिश कर रहे हैं यानी कि वो उनकी मस्ती में या फिर उनकी लाइफ में किसी तरीके का रुकावट डालने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। अब मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि आपके पर्सन ना बहुत ही बचपन से एक बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट इन्वायरमेंट में रहे हैं, बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट इन्वायरमेंट में रहे हैं, जिसकी वजह से देखिए दो चीज़ें होती है, या तो इंसान ज़रूरत से ज़्यादा ही डरा हुआ होता है, या फिर इंसान डर के मारे ऐसे हो गया होता है कि एक बार उनको मौका मिले तो इंसान को नहीं समझ आता कि वो क्या कर रहा है, सही कर रहा है या गलत कर रहा है। कुछ ऐसा ही हुआ है आपके पर्सन की लाइफ में। मुझे ऐसा लगता है कि जहाँ पे भी ये रहते हैं, जिनके भी साथ रहते हैं, या फिर इनका घर का माहौल बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट रहा है, जिसकी वजह से इनके ऊपर बहुत ज़्यादा रिस्ट्रिक्शंस है। इसी वजह से जब ये फाइनली एक बार बाहर निकले या फिर इनको कुछ ऐसा एनवायरनमेंट मिला ना, तो ये ऐसा खो गए उसमें, उनको वही सारा कुछ सही लगने लगा, रियल लगने लगा। देखिए अब मैं क्या कहना चाहती हूँ, मैं कैसे बताऊँ। देखिए यहाँ पे है क्वीन ऑफ पेंटिकल्स और यहाँ पे है क्वीन ऑफ सोर्ड्स। इन दोनों कार्ड्स को ज़रा आप ध्यान से देखिए और देखिए क्या डिफरेंस है इन दोनों में। ये जो दोनों कार्ड्स है, इसका मतलब ये है कि हो सकता है इनकी लाइफ में कोई ऐसी फीमेल है, इनकी मदर है या घर पे कोई भी लेडी है जो बहुत ज़्यादा डोमिनेटिंग है, जो बहुत ज़्यादा लोगों को रूल्स में बांध के रखती है, जिनकी वजह से लोगों को बहुत सारी चीज़ें जो है गिव अप करनी पड़ती है और इनका फ़ैसला सराखों पर माना जाता है, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा गुस्सैल मुझे लग रही है और कहीं ना कहीं आपके पर्सन भी इनसे इतने ज़्यादा इन्फ्लुएंस्ड है कि इनकी बातें माननी ही पड़ती है। ये कोई भी हो सकता है, इनके कोई भी करीबी हो सकते हैं। इसी वजह से जब उनको थोड़ी सी छूट मिली, क्योंकि आप दोनों का सेपरेशन भी तभी हुआ है जब आप दोनों जो है रिलेशनशिप में थे, लेकिन आप दोनों में से कोई कहीं ट्रैवल करके दूर चला गया, जिसकी वजह से रिश्ते में दूरियां आ गई। इसीलिए मैं कह रही हूँ, एक तरफ है क्वीन ऑफ सोर्ड्स, एक तरफ है queen of pentacles. Queen of pentacles की मुझे आपकी एनर्जी नज़र आ रही है, बहुत ही शांत, ठहराव, टिमिड सा बिहेवियर है आपका और बहुत ही अपने आप में फुलफिल्ड रहते हैं। आपके ऊपर बहुत ज़्यादा अबंडेंस है, आपके पास किसी चीज़ की कमी नहीं है। लोग इसीलिए आपसे इतने ज़्यादा अट्रैक्टेड इसलिए हो जाते हैं क्योंकि आप तो अपनी लाइफ में बहुत ज़्यादा चार्मिंग तरीके से रहते हैं। आप अपनी लाइफ में बहुत सारी चीज़ें जो हैं करते हैं जिससे लोग आपको अपना आइडियल भी मानते हैं। आप में वो बहुत सारी पावर्स देखी गई है अपने आप को संभालने की, अपने आप को बहुत ज़्यादा चार्मिंग रखने की, कोई भी गोल से उसको अचीव करने की, दूसरों को प्यार करने की, प्यार देने की, उनका ध्यान रखने की। तो आपने अपने रिश्ते में ना कोई भी एक ऐसा पहलू छोड़ा नहीं है काम करने के लिए, सारा कुछ अपने आप को पूरी तरीके से झोंक दिया है फुल डेडिकेशन के साथ। इसीलिए एक तरफ है क्वीन ऑफ सोर्ड्स, इसलिए एक तरफ है क्वीन ऑफ पेंटिकल्स जो है आप। तो ये दोनों कम्प्लीटली डिफरेंट है, इसीलिए आपके पर्सन आपका साथ नहीं छोड़ पा रहे हैं कहीं ना कहीं, क्योंकि उनको पता है जो इमोशन, जो प्यार, जो दुलार, जो जितनी भी सारी पॉजिटिव चीज़ें हैं जो आपके थ्रू उनको मिलेगी, वो सारी कम्प्लीटली ऑपोजिट चीज़ें उनके पास ऑलरेडी है और ये सारी चीज़ें वो बहुत पहले से फेस करें। इस तरीके से आपके पर्सन जो है बहुत बार परेशान भी रहते हैं इसी वजह से। अब यहाँ पे आ गया है सेवन ऑफ कप्स और एट ऑफ पेंटिकल्स। अब इन दोनों का मतलब ये है कि मैंने कहा ना, जैसे ही इनको कुछ एक नया सा एनवायरनमेंट मिला, इनको तो लगा कि अब तो एंजॉयमेंट करने का टाइम है, तो फुल मौज करनी है। इसीलिए आपके पर्सन ना ना चाहते हुए भी छोटी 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 चीज़ों में इन्वॉल्व हो गए। अगर उनको लगा कि ये सही नहीं भी है तब भी ये उस चीज़ में लगे रहे लगे रहे। इससे हुआ क्या? इससे हुआ ये कि आपके पर्सन की लाइफ में जितने ज़्यादा ऑप्शंस आते गए उनको और ज़्यादा लालच बढ़ता गया, लोगों से मिलते गए और लोगों से सबसे बात करते रहे। लेकिन हुआ ये कि ये जो ऑप्शंस थे ये सब किसी काम के नहीं थे। ये सारे बस अपना काम निकलवाने के लिए, अपने मतलब के लिए आते हैं किसी भी इंसान की लाइफ में, और अपना मतलब हो जाने के बाद ये अपना पतली गली से निकल जाते हैं। कहने का मतलब ये है कि आपके पर्सन को लगता था कि जितने भी रिश्ते हैं, जितने लोग उनसे मिलेंगे इस लाइफ में या जितने मिल रहे हैं, वो सारे के सारे सच्चे हैं, वो सारे के सारे काम के हैं और वो सारे के सारे उनके हितैषी हैं। जबकि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है ऐसा। ऐसा ज़रूरी नहीं कि जब भी आप किसी से मिले तो वो आपका दोस्त ही हो, नहीं। यहाँ पे है नाइट ऑफ पेंटिकल्स, बहुत ज़्यादा यंग एनर्जी के साथ। मुझे ऐसा लगता है आपके पर्सन ना एकदम जैसे कहते नहीं है पतंग बन गए थे, बिल्कुल पतंग की तरह उड़े जा रहे थे खुले आसमान में, किसी चीज़ का होश ही नहीं कि क्या सही कर रहे हैं क्या गलत कर रहे हैं। इसीलिए आपके पर्सन के ना बहुत सारे लॉसेस हुए हैं जिनको वो सुधारने की, जिनको वो संवारने की कोशिश करते हुए मुझे नज़र आ रहे हैं। The energy is gaining momentum. जो भी चीज़ ये कर रहे हैं बहुत फास्ट फास्ट कर रहे हैं और ये चाहते हैं कि ये उसमें सक्सेसफुल हो जाए। Don't let pride get in your way, ये मैसेज आपके लिए है। अगर आपकी लाइफ में अभी सब कुछ सही चल रहा है, कुछ ऐसी चीज़ है अगर नई स्टार्ट हुई है, लेकिन फिर भी आपको किसी चीज़ का घमंड नहीं रखना है, क्योंकि घमंड रखने से चीज़ें जो है बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाती है। आपके लिए वार्निंग है। न्यू रोमांटिक साइकिल बिगिंस। देख लीजिए किस तरीके से ये साफ बता रहे हैं कि आपके पर्सन आपकी ओर आना शुरू कर चुके हैं। इसका मतलब ये है कि वो अपने लॉसेस को, मैंने कहा ना अभी, जितना भी उनका नुकसान हुआ उसको ठीक करने की कोशिश कर रहे हैं, और उन नुकसानों में से एक है आप दोनों के रिश्ते का नुकसान, जो बहुत ज़्यादा इनके लिए इम्पॉर्टेंट है और मायने रखता है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में न्यू वीडियो का जो लिंक है वो आ गया है, प्लीज़ इस वीडियो के बाद देख लीजिएगा। Luck is on your side, जो भी करेंगे वो सारा कुछ आपके फेवर में हो जाएगा decision. A fiery climax approaches. Approaches का मतलब ये है कि अभी जो है क्लाइमैक्स आया नहीं है, अभी सब कुछ ख़त्म नहीं हुआ है, सब ख़त्म होके भी तेरे मेरे दरमियाँ कुछ तो बाकी है, कुछ ऐसा ही समझ लीजिए। अब आएगा खेल में एक नया ट्विस्ट जो आपने उम्मीद भी नहीं की होगी। अब जो है जो क्लाइमैक्स होगा बहुत फायरी होगा। मुझे ऐसा लगता है कि आप दोनों मिलेंगे ज़रूर, बिल्कुल मिलेंगे, और उस टाइम जो होगा वो तो खुदा ही जाने कि क्या होगा। इसका मतलब ये एक तरीके से आपके पर्सन आपसे माफ़ी मांगते हुए और एक तरीके से आप जो एक बार चले गए उनकी लाइफ से, तो आप भूल कर भी पीछे की ओर मुड़कर नहीं देखना चाहते, क्योंकि उन्होंने चीज़ें ही आपके साथ ऐसे की है जो कोई अपने दुश्मन के साथ भी ना करे। कहीं ना कहीं इस बात का आपको गुस्सा भी बहुत आता है, कभी कभी ना कभी एक्सेप्ट करने का भी मन करता है, लेकिन अबव ऑल जो उन्होंने जो भी चीज़ की उसके बारे में वो भी बहुत अच्छी तरीके से जानते हैं जो बहुत ज़्यादा गलत था, गलती उन्होंने की, लेकिन वो फिक्स करने की कोशिश ज़रूर करते हुए नज़र आ रहे हैं। You are the first person I tell things when it is wrong or right. Your nose is the cutest thing in the world. You are my other half. आपके बिना उनका दिल नहीं लगता। Time just flies when we are together. इसीलिए उनका समय काटना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो रहा है, क्योंकि अभी आपके साथ नहीं है तो इनको समझ नहीं आता कि अब वैसे दोबारा मौका कब मिल पाएगा जब हम दोनों एक होंगे, एक साथ होंगे। ऐसी कोई चीज़ें नहीं होगी, पुरानी चीज़ों को, पास्ट को भूल के हमें एक साथ होना है और हमेशा के लिए एक साथ ही रहना है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में न्यू वीडियो का जो लिंक आ गया है उसको देख लीजिएगा। इस वीडियो को लाइक करके, कमेंट करके ज़रूर जाइएगा। अगर आपको ये चैनल पसंद आता है तो अपने दोस्तों के साथ भी शेयर ज़रूर कीजिएगा। मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए God bless you and love you all.